हरियाली अमावस्या की कहानी। जय भोले। एक राजा था, उसके एक बेटे थे और बहू थी। बहू ने एक दिन मिठाई चोरी करके खा ली और नाम झूठ मूठ का चूहा का लगा दिया। यह सुनकर चूहा को बहुत गुस्सा आया। उसने मन में विचार किया कि हम राजा को के सामने चोर को जरूर लेकर आएँगे। और एक दिन राजा के घर में जब मेहमान आए और राजा के कमरे में सोए तो चूहा ने रानी के कपड़े ले जाकर मेहमान के कमरे में रख दिए। सुबह उठकर सब लोग आपस में बातें करने लगे कि छोटी रानी के कपड़े मेहमान के कमरे में मिले। जब यह बात राजा ने सुनी तो छोटी रानी को घर से निकाल दिया। वो रोज शाम को दिया जलाती और ज्वारा बोती थी, पूजा करती थी, गुड़धानी का प्रसाद बांटती थी। एक दिन राजा शिकार करने उधर से निकले तो राजा की नज़र उस रानी पर पड़ी। राजा ने घर आकर कहा कि आज तो झाड़ के नीचे चमत्कारी चीज़ है और झाड़ के ऊपर जाकर बैठकर देखो, आपस में बात करें, आज कौन-कौन क्या खाएगा, कैसी पूजा करेगी। उसमें से एक दिया बोला, आपने मेरे जान पहचान के अलावा कोई नहीं है, आपने तो मेरी पूजा भी नहीं की और भोग भी नहीं लगाया। बाकी के सब दिए बोले, ऐसी क्या बात हुई? तब दियो बोला कि मैं राजा के घर का हूँ। उस राजा की एक बहू थी, वह एक बार मिठाई चोरी करके खा ली और चूहों का नाम ले लिया। तब चूहा को गुस्सा आया तो रानी के कपड़े मेहमान के कमरे में रख दिए। राजा ने रानी को घर से निकाल दिया। वो रोज मेरी पूजा करती थी, भोग लगाती थी। उसने रानी को आशीर्वाद दिया, कहा कि वे सदा सुखी रहे। फिर सब लोग झाड़ पर से उतर कर घर आए और कहा कि रानी का कोई दोष नहीं था। राजा ने रानी को घर बुलाकर सुख से रहने लगे और भूल चूक माफ़ किया। इस पर्व को मनाने के पौराणिक और पारिवारिक दोनों ही कारण है। वैसे तो इस पर्व के पीछे एक और कहानी प्रचलित है, वह है हरियाली अमावस्या के दिन पार्वती जी के तप की परीक्षा का भी दिन माना जाता है। भगवान शंकर को पति के रूप में पाने के लिए पार्वती जी बड़ी कठिन तपस्या कर रही थी। उस तपस्या से समाधिस्थ शिव भी विचलित हो गए। ऐसा माना जाता है हरियाली अमावस्या के दिन शंकर जी ने पार्वती के तप की परीक्षा लेने के लिए सप्त ऋषियों को उनके पास भेजा था। सप्त ऋषि पार्वती जी के निश्चय ही परीक्षा के लिए शंकर जी के बारे में मिथ्या बातें करने लगे। शंकर जी लज्जा को छोड़कर नंग धरंग कैलाश पर्वत पर और श्मशान में भूत प्रेतों के साथ रहते हैं, ऐसा कहा सप्त ऋषियों ने। साथ ही कहा, केशों को जटाजूट बनाए रखते हैं, कंठ में विष धारण करते हैं, मुंडमाल पहनते हैं, अंगों में चिता भस्म और सर्प लपेटे रहते हैं, भांग धतूरा खाते हैं, उन्मत्त होकर तांडव नृत्य करते हैं। उनके कुल, खानदान, माता पिता, पितामह, गोत्र, जाति आदि का कोई पता ही नहीं है। वे खेती, व्यापार, अन्न, धन और गृह से शून्य है। तुम्हारा निर्वाह भला कैसे होगा? वे तो उदासीन हैं, काम के शत्रु हैं। पहले सती से विवाह किया और कुछ दिन रहकर उस बेचारी को त्याग दिया और खुद स्वतंत्र होकर ध्यान में रम गए। ऐसा वर को तुम पाकर क्या सुख मिलेगा? वर के रूप में कुल, धन आदि जो कुछ गुण देखे जाते हैं वे सब भोलेनाथ में तो हैं ही नहीं, शंकर में कुछ भी नहीं है। अर्थात वर के अंदर कन्या, रूप, माता, धन, पिता, विद्या, बंधु, बांधव और कुल देखना चाहते हैं, किंतु आम आदमी मिठाइयों पर नज़र रखता है। अब तुम ही देखो उस विरूपाक्ष यानी तीन नेत्रों वालों में इनमें से कौन सी बात है? तुम उनको छोड़ दो और लक्ष्मीपति भगवान विष्णु जी को जो वैकुंठ में रहते हैं अपना पति चुन लो। पार्वती जी हंसते हुए कहती हैं, भगवान शंकर स्वयं अकिंचन हैं, किंतु संसार की समस्त संपत्तियां उन्हीं से उत्पन्न हुई है। वो भयंकर रूप हैं, फिर भी कल्याणकारी हैं। और महादेव जी तो विश्वेश्वर, विश्व के स्वामी हैं। उन्हें खेती, व्यापार, नौकरी की क्या आवश्यकता है? वे नंगे रहें, गचर्म पहने या रेशमी वस्त्र से सुसज्जित हों, शरीर में सांप लपेटें और रत्न आभूषण, वे त्रिशूल, खप्पड़ आदि लें, या फिर शीश पर चंद्रमा चमकता रहे, इससे उनके विश्व के स्वामी होने में कोई अंतर नहीं आता। मैं आप लोगों की सीख नहीं सुनना चाहती हूँ, कृपया आप लोग अपने स्थान को पधारे। मैं शंकर जी के सिवाय किसी और को अपनी पति नहीं बनाऊंगी। यह सुनकर सप्तऋषि पार्वती जी की जय जयकार करने लगे और उन्हें अटल सुहाग का वरदान देकर शंकर जी के पास वापस चले गए। और वहाँ जाकर उन्होंने पार्वती जी की परीक्षा का पूरा विवरण सुनाया। यह सुनकर शंकर जी बहुत प्रसन्न हुए और सप्तऋषियों को यह कहकर राजा हिमाचल के पास भेजा कि वे पार्वती जी को घर लाकर विवाह की तैयारी करें। सप्तऋषियों ने शंकर जी का समाचार राजा हिमाचल को सुनाया। वे बहुत प्रसन्न हुए और राजा हिमाचल अपनी पत्नी अन्य सुहागिन स्त्रियों के साथ सज धज कर नाचते गाते हुए पार्वती जी के पास गए और उन्हें अपने घर ले आए। राजा हिमाचल के घर नित्य उत्सव होने लगे, खुशियां मनाई जाने लगी, मिठाइयाँ बांटी जाने लगी। तभी से हरियाली अमावस्या का त्यौहार मनाया जाने लगा। हरियाली अमावस्या पर शिव पार्वती की पूजा से कुमारी कन्याओं को श्रेष्ठ वर मिलता है और विवाहित स्त्रियों को सौभाग्य की प्राप्ति होती है, वृद्धि होती है। इस दिन आप कहीं भी पवित्र जलाशय वगैरह में नहा लें या फिर गंगा जी में भी नहा सकते हैं और ब्राह्मणों को भोजन कराने से पितृगण प्रसन्न होते हैं। इस दिन अगर आप अपने हाथों से एक भी पौधा लगा देते हैं तो अगर आपको संतान नहीं है तो संतान का सुख भी मिलेगा। या आप चाहें तो आंवले का पौधा, तुलसी का पौधा या फिर बट वृक्ष, पीपल का पौधा सार्वजनिक स्थान में लगाइए और सेवा कीजिए। जैसे जैसे पौधा बढ़ेगा जीवन की परेशानियां खत्म होने लगेगी। अपनी कामना के अनुसार ही पौधे लगाइएगा। जैसे कि पीपल के वृक्ष में ब्रह्मा जी रहते हैं, विष्णु महेश का वास होता है, इसको लगाने से सद्गति मिलती है। संतान प्राप्ति के लिए पीपल लगाएं, नीम, गुड़हल, अश्वगंधा लगाएं और लक्ष्मी प्राप्ति के लिए आंवला लगाएं, बेलपत्र लगाएं, शोक दूर करने के लिए अशोक का पेड़ लगाएं और बुद्धि ज्ञान पाने के लिए आप या फिर उत्तम पत्नी पाने के लिए पाकड़ का पेड़ लगाएं और उम्र आयु लंबी करने के लिए बेलपत्र और रोग नाश के लिए शमी का पौधा जरूर लगाएं। हम आपसे विदा लेते हैं। हरियाली अमावस्या जैसे शिव जी पार्वती जी की जोड़ी अटल है, हम सबकी रहे। हम फिर मिलेंगे किसी नए टॉपिक के साथ। हर हर महादेव।